हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज हम ट्वेल्थ क्लास में 7.3 एक्सरसाइज जो कि एलिमेंट बुक का पार्ट है उसका क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टार्ट करने वाले हैं। देखिए विद रिस्पेक्ट टू एक्स पर ही हमें Differentiation करना है, लेकिन हम इस बार सब्सटीट्यूशन मेथड की ही हेल्प लेंगे जो हम ऑलरेडी पिछले दो तीन क्वेश्चन से करते आ रहे हैं। <clears throat> सो, देखिए y लेट कर लेते हैं टेन इनवर्स क्या है, root of one plus x minus root of one minus x. जब भी वन प्लस एक्स और वन माइनस एक्स आता है तो आपको बता रखा है कि भाई ऐसी सिचुएशन में एक्स को कोस थीटा की फॉर्म में लेट कर लेना ज़्यादा बेटर रहता है, है ना। तो हम वही काम करने वाले हैं, put x is equal to cos two theta. तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी हमारे पास one by two cos inverse x, right. So जो y है वो y किस में बदल गया, tan inverse <clears throat> root one plus cos two theta minus one minus cos two theta, okay, and divided by root one plus cos two theta plus root one minus cos two theta. तो हम इसको कर देते हैं सिंप्लीफाई। सो y किसके इक्वल आ जाएगा, टेन इनवर्स। देखिए वन प्लस कोस किसके इक्वल होता है, टू कोस स्क्वायर के इक्वल होता है, है ना। Two cos square half angle, root चल ही रहा है, और वन माइनस किसके इक्वल होता है, टू साइन स्क्वायर के, two sine square half angle, है ना। ऐसा ही काम नीचे, ऊपर और नीचे फ़र्क किसका है, मिडल में जो ये माइनस का साइन है उसकी जगह प्लस आया हुआ है। सो, बाकी सब कुछ सेम है। अब हम जो स्क्वायर में हैं उनको रूट से बाहर ले आते हैं, हमारे पास क्या बच जाएगा, root two cos theta minus root two sine theta, okay, और नीचे root two cos theta plus root two sine theta, है ना। अब ये देखिए ऊपर और नीचे जो है वो रूट टू कॉमन आकर कैंसिल हो सकता है, तो हमारे पास क्या बच गया, cos theta minus sine theta और नीचे cos theta plus sine theta. अब देखिए ऐसी सिचुएशन जब भी बनती है और बाहर टेन इनवर्स हो तो एक काम बड़े अच्छे से किया जा सकता है क्या, और ये बिना टेन इनवर्स के भी हो तो भी मोस्टली हेल्पफुल ही होता है क्या, कि आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को कोस से डिवाइड करते हो। देखो कोस को डिवाइड किया, कोस से डिवाइड किया तो वन बचा, साइन को करेंगे तो क्या बन जाएगा, टेन। ऐसा ही काम हम एक बार पहले भी कर चुके हैं। यहाँ आप वो मेंशन कर दिया भाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर को हमने कोस से डिवाइड किया है, तो अब ये किसकी सिचुएशन बन गई, ये सिचुएशन बन गई tangent pi by four minus theta की, है ना। अब टेन इनवर्स और टेन तो ख़त्म, क्या बच गया, pi by four minus theta. और थीटा ऊपर से देखो हमने क्या निकाला था, one by two cos inverse x, तो वो हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देते हैं। सो पाई बाई फोर ये बन गया one by two cos inverse x, और अब हमें इसका डेरिवेटिव करना है तो हम पाई बाई फोर का करेंगे zero minus one by two same, cos inverse का क्या हो जाएगा minus one by root one minus x square, है ना। तो वन से वन, सॉरी माइनस से माइनस कैंसिल, हमारे पास सिर्फ ऐसे सिचुएशन बच गई। तो ये हो गया हमारा आंसर फर्स्ट पार्ट का, ठीक है। तो चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट क्या है, इसमें भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाली सिचुएशन है। देखिए कंडीशन आपको वैसे से ही देखने को मिल रही है, हर x की जगह क्या आया हुआ है, एक्स स्क्वेयर आया हुआ है और कोई भी फ़र्क नहीं है। तो मैं यहाँ पर जस्ट आपको हिंट दूंगा कि आप करें क्या इस क्वेश्चन में, ठीक है। बाकी स्ट्रक्चर बिल्कुल एज it is बन जाएगा। देखिए आप यहाँ पर एक्स स्क्वेयर की जगह वो सॉरी कोस रख लीजिए, कोस टू थीटा, तो फ़र्क क्या पड़ेगा, जो थीटा की वैल्यू आएगी one by two cos inverse, वहाँ बना हुआ था एक्स, यहाँ बन जाएगा एक्स स्क्वेयर, है ना। ये देखिए बस इतना फ़र्क है। That means कि आपका यहाँ तक का आंसर जो है ना वो एग्जैक्ट सेम आएगा, क्योंकि देखिए जब आप इसमें y को कन्वर्टेड फॉर्म में लिखेंगे तो क्या बनेगा, root one plus cos theta, sorry two theta, और यहाँ one minus cos two theta, नीचे same one plus cos two theta और यहाँ one minus cos two theta, है ना। ये देखिए ये सेम यही सिचुएशन नहीं बन गई। That means कि आपका यहाँ तक का आंसर बिल्कुल एग्जैक्टली सेम रहेगा, बस जब आप इसको इसमें कन्वर्ट करोगे तो एक्स्ट्रा क्या आएगा, यहाँ स्क्वायर आ जाएगा। ओके, सो अब आगे जो है वो I think आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं। फिर भी अगर ये क्वेश्चन ना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लेट, या ऐसा करता हूँ, देखो वो सिचुएशन जहाँ बन जाएगी हमारे पास, देखिए ऐसी सिचुएशन आ जाएगी pi by four minus theta की। So pi by four theta की जगह आप क्या रखोगे अब, one by two cos inverse x square, ठीक है। अब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा zero minus one by two और कोस इनवर्स का minus one upon root one minus value का स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का स्क्वायर फोर और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव फिर टू एक्स, तो माइनस से तो माइनस प्लस हो जाएगा, इस टू से टू कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास क्या बचा सिर्फ x upon root one minus x की पावर फोर, ठीक है। चलिए थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट क्या है, फिलहाल ये भी टेन से टेन से रिलेटेड ही काफ़ी क्वेश्चंस हैं। देखिए a square minus x square, तो जब भी हमारे पास ऐसी कोई सिचुएशन आती है तो आपको बता रखा है कि ऐसे में एक्स की जगह क्या रखना है आपको, साइन या कोस रखना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कोस रख के देखते हैं, कोस थीटा, ओके। लेकिन जब ए आ जाता है, वन की जगह ए आ गया, तो एक ए भी साथ रखें, तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, cos inverse x upon a. Therefore जो वाई है वो वाई किस में बदल गया, टेंजेंट इनवर्स ए, सॉरी ऐसा करते हैं साइन रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे साइन ऊपर हो तो बेटर रहता है, है ना, क्योंकि साइन अपॉन कोस ही तो टेन हमें देगा, तो ये बन जाएगा यहाँ पर साइन इनवर्स। तो a sine theta divided by root a square minus, यहाँ क्या रखा हमने एक्स की जगह ए साइन थीटा, तो a square sine square theta, है ना। तो ये बन गया भाई ए साइन थीटा तो एज इट इज़, और नीचे देखो ए स्क्वायर हमने लिया कॉमन, क्या बचा one minus sine square theta. अब one minus sine square theta किसके इक्वल होता है, कोस स्क्वायर के इक्वल होता है, है ना। तो हमने ए स्क्वायर को बाहर लिया रूट से तो स्क्वायर हट जाएगा, और रूट के अंदर क्या बच गया सिर्फ कोस स्क्वायर थीटा, तो ए से तो ए कैंसिल हो गया। अब नीचे देखिए, नीचे क्या बचेगा, स्क्वायर से रूट कैंसिल होने के बाद नीचे सिर्फ कोस थीटा बचेगा। अब साइन अपॉन कोस किसके इक्वल होता है, टेंजेंट के, तो अंदर क्या बन गया टेंजेंट थीटा, है ना। अब टेन और टेन इनवर्स कैंसिल, क्या बच गया सिर्फ थीटा, और थीटा देखिए किसके इक्वल है, sine inverse x by a के इक्वल है। तो अब आप इसका डेरिवेटिव जो है वो बड़े आराम से कर सकते हैं। साइन इनवर्स का one upon root one minus value का स्क्वायर और फिर वैल्यू का डेरिवेटिव, तो एक्स बाई ए का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा वन बाई ए। तो अब आप यहाँ पर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने लिया एलसीएम ए स्क्वायर, तो ये बन गया a square minus x square. अब रूट कर लिया हमने separate, a square minus x square upon a, क्योंकि स्क्वायर का रूट है, ए बच जाएगा। अब इस ए से ये ए कैंसिल हो गया, क्या बच गया अपने पास final answer one upon root a square minus x square, ठीक है। तो ये था अपना third part. Fourth part sine inverse से रिलेटेड है, इसमें साइन इनवर्स एक्स स्क्वायर है। अब नीचे जो देखो एक्स की पावर फोर है, यहाँ पर इसको हम ऐसा लिख सकते हैं स्क्वायर का स्क्वायर, है ना, और वो भी ए स्क्वायर का स्क्वायर ए की पावर फोर को। तो ऐसा करते हैं, इस एक्स स्क्वायर को हम कुछ टेंजेंट की फॉर्म में सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। टेंजेंट में क्यों, क्योंकि देखिए बीच में प्लस है, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर जो कुछ होता है तो हम टेंजेंट या कोटेंजेंट कुछ रखते हैं, है ना। तो इस बार हम एक्स स्क्वायर को टेंजेंट थीटा रख लेते हैं। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, Tangent inverse x square. So देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। तो ये जो साइन इनवर्स है ये क्या बन गया, टेंजेंट थीटा, ओ सॉरी ए स्क्वायर है यहाँ अंदर, है ना, तो हमें ए स्क्वायर टेंजेंट स्क्वायर रखना पड़ेगा। तो x square upon a square जैसी सिचुएशन बनेगी यहाँ टेन इनवर्स के साथ, ठीक है। So a square tan theta, तो यहाँ अंदर क्या बनेगा भाई, अंदर बन जाएगा ए स्क्वायर का, देखो फिर से स्क्वायर करोगे तो ए की पावर फोर और टेंजेंट स्क्वायर थीटा, क्योंकि हमने तो सिर्फ अंदर वाले एक्स स्क्वायर की जगह ये रखा था, तो इसका जब दोबारा से स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर का भी तो स्क्वायर होएगा, तो वो तो बन गया चार पावर, है ना, और माइनस सॉरी प्लस में ए की पावर फोर है ही पहले से, वो समझने के लिए पर यहाँ दिखाया था ताकि इससे हिंट मिलेगी हमें यही इस टेंजेंट के साथ लेके चलना है, ठीक है। अब ये देखिए साइन इनवर्स ऊपर फिलहाल एज it is. अब ये देखिए यहाँ भी ए की पावर फोर है, यहाँ भी ए की पावर फोर है, दोनों में से ए की पावर फोर कॉमन आ सकता है और वो कॉमन आ के इस रूट से बाहर भी आ सकता है। तो रूट से बाहर आएगा तो क्या बनेगा, ये स्क्वायर, और अंदर क्या बचा सिर्फ tan square theta plus one, है ना। तो ए स्क्वायर से तो ए स्क्वायर कैंसिल हो गया। अब वन प्लस टेन स्क्वायर किसके इक्वल होता है, वन प्लस टेन स्क्वायर होता है सीकेंट स्क्वायर के इक्वल, लेकिन इसका रूट चल रहा है अभी, तो टेंजेंट थीटा। अब स्क्वायर से रूट कैंसिल, सिर्फ सीकेंट बचा। अब हम क्या करें, इनको साइन कोस में कन्वर्ट कर लें। टेंजेंट क्या होता है, साइन अपॉन कोस, और सीकेंट क्या होता है, वन अपॉन कोस। हमने थोड़ा सा आगे पीछे लिख लिया, कोस से कोस कैंसिल, क्या बच गया सिर्फ sine theta is equal to में क्या चलता आ रहा है, वाई। तो यानी कि वाई किसके इक्वल आ गया, थीटा के, जबकि थीटा क्या निकला था ये। ओके, सो वाई क्या आ गया, tangent inverse x square upon a square. तो अब हम जब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो हम इस कंप्लीट का डेरिवेटिव करेंगे, और फिर एक्स स्क्वायर का derivative two x a square, तो कोफिशिएंट है, है ना। सो एलसीएम कितना आ गया, ए की पावर फोर, तो ए की पावर फोर प्लस एक्स की पावर फोर, और यहाँ two x upon a square है ही। तो जब हमने ए स्क्वायर से ए फोर काटा तो ए स्क्वायर तो बचेगा। अब इस ए स्क्वायर को हम ऊपर लिख सकते हैं, ऊपर ले गए तो ये न्यूमरेटर में आ गया था, तो न्यूमरेटर में ऑलरेडी टू एक्स था, उससे मल्टीप्लाई हो गया, तो हम नीचे क्या बचा सिर्फ ए की पावर फोर प्लस एक्स की पावर फोर। तो ये आ गया अपना आंसर फोर्थ पार्ट, ठीक है। चलिए फिफ्थ पार्ट देखते हैं।
ये लास्ट जो क्वेश्चन किया था ना हमने लास्ट वीडियो में, उससे रिलेटेड प्रॉपर्टी इसमें लगती नज़र आ रही है। थ्री माइनस टू एक्स और नीचे क्या है देखो वन प्लस सिक्स एक्स है, तो देखिए सिक्स एक्स को क्या हम थ्री इंटू टू एक्स लिख सकते हैं, तीन दूनी छः एक्स तो हो ही जाएगा। क्यों लिखा, क्योंकि देखो हम यहाँ पे इस थ्री को टेंजेंट अल्फ़ा और टू एक्स को टेंजेंट बीटा मानने वाले हैं, तो यहाँ से अल्फ़ा की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेंजेंट इनवर्स थ्री, और बीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेंजेंट इनवर्स टू एक्स, है ना। तो जो y है वो y किस में कन्वर्ट हो गया, tan inverse tangent alpha minus tangent beta and divided by one plus tangent alpha into tangent beta, right. तो देखिए किसकी प्रॉपर्टी बन गई, ये बन गई टेंजेंट अल्फ़ा माइनस बीटा की, है ना। अब टेंजेंट और इनवर्स तो कैंसिल हो गया, अल्फ़ा माइनस बीटा बचा। अब अल्फ़ा किसको मान रखा है भाई, टेंजेंट इनवर्स थ्री को, और beta tangent inverse two x को। अब जब हम इसका डेरिवेटिव करेंगे तो ये देखिए d y by d x करते हैं तो इसका डेरिवेटिव तो क्या हो जाएगा, जीरो, टेन इनवर्स का one upon one plus value का स्क्वायर यानी कि टू एक्स का स्क्वायर करेंगे तो फोर एक्स, फिर टू एक्स का डेरिवेटिव टू, तो ये आ गया अपना आंसर, सिंपल। ओके, चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। Let y is equal to क्या है, tangent inverse root one plus x square minus x. देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर है, इसको देखते हुए तो बस यही लग रहा है कि भाई वन प्लस एक्स स्क्वायर है तो हम एक्स की जगह क्या रख लें, टेंजेंट रख लें, है ना। तो इसमें एक्स के रिप्लेसमेंट में टेंजेंट थीटा रख के देखते हैं। ट्राई एरर ही चलता है क्योंकि कोई गारंटी नहीं होती है, हो सकता है आगे जाके कोई दिक्कत आ जाए, बस ट्राई ही कर रहे हैं। तो देखिए देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। तो one plus tangent square theta और यहाँ क्या है टेंजेंट थीटा। अब वन प्लस टेन स्क्वायर किसके इक्वल होता है भाई, ये तो होता है सेकेंड स्क्वायर के इक्वल, है ना। अब स्क्वायर से रूट क्या हो जाएगा, आपस में कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास क्या बचा सिर्फ सेकेंड, माइनस में टेंजेंट है ही। अब ऐसा करते हैं इनका एलसीएम ले लेते हैं, यानी कि इनको पहले साइन कोस में कन्वर्ट कर लें, ऐसा बन गया। अब इसको देखकर ऐसा लग रहा है टेंजेंट की जगह कोटेंजेंट रखना चाहिए था, क्यों, देखिए हमने कोस एलसीएम लिया तो ऊपर वन माइनस साइन बचा, अगर ऊपर वन माइनस कोस बनता, ठीक है, तो हम कोई ना कोई वन माइनस कोस वाली जैसे two sine square half angle वो वाली प्रॉपर्टी लगा सकते थे, लेकिन अब क्योंकि साइन बना हुआ है तो हमें इस साइन को पहले कोस में बदलना पड़ेगा, जब जाके वो प्रॉपर्टी लगेगी। तो ये चीज़ें पहले से नहीं पता चलती हैं।
तो देखिए कोस इसको हमने लिख लिया 90 माइनस थीटा। तो अब हमें नीचे भी एंगल सेम बनाने के लिए करना पड़ा, कोस को साइन में बदल लिया, ये बन गया। अब देखिए ऊपर हमने लगा दिया वो वाली प्रॉपर्टी वन माइनस कोस किसके इक्वल होता है, two sine square half angle, half angle यानी कि नब्बे का आधा पैंतालीस और थीटा का आधा थीटा बाई टू। तो नीचे भी हमें सेम एंगल बनाने के लिए साइन की डबल एंगल प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी। तो साइन की डबल एंगल प्रॉपर्टी क्या है, two sine half angle multiply cos half angle, है ना। अब देखो टू से टू कैंसिल, एक साइन से एक साइन कैंसिल कर दें, हमारे पास क्या बच गया, हमारे पास बच गया एक ये साइन पैंतालीस माइनस थीटा बाई टू और कोस, नीचे कोस बच गया, है ना। अब देखो क्योंकि एंगल भी सेम है, सब कुछ सेम है, तो साइन अपॉन कोस किसके इक्वल हो जाएगा, टेंजेंट पैंतालीस degree minus theta by two के। अब टेन इनवर्स और टेन आपस में कैंसिल हो गए, क्या बच गया पैंतालीस। अब चाहो तो इसकी फॉर्म में ऐसे लिख लो पैंतालीस की जगह, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ना। अब थीटा की जगह थीटा की वैल्यू रखनी है, बस ख़त्म, जो कि कितनी है टेन इनवर्स एक्स के इक्वल है। So pi by four one by two tangent inverse x, so derivative करेंगे तो क्या आ जाएगा, पाई बाई फोर का जीरो हो जाएगा, one by two same, tan inverse का one upon one plus value का स्क्वायर। तो ये आ गया आपका सिक्स पार्ट था, हाँ सिक्स पार्ट का डेरिवेटिव। चलिए नेक्स्ट करते हैं सेवन्थ। सेवन्थ भी ऐसा ही कुछ लग रहा है। इस बार इसमें करते हैं, आ, पिछले में हमने टेंजेंट रखा था ना, इसमें भी टेंजेंट ही रखते हैं जान करके, क्योंकि पिछले में हमें कोटेंजेंट रखने से थोड़ा सा काम आसान हो जाता। तो ट्राई करते हैं, इसमें भी बनाना तो हमें वही है। तो देखिए वन की जगह टेंजेंट थीटा ही रखते हैं, तो थीटा क्या बन जाएगा हमारे पास, टेन इनवर्स एक्स। सो यानी कि जो y है वो y किसके इक्वल आ जाएगा, cot inverse tangent theta plus root नहीं वही कोट ही रखते हैं, ठीक है। क्यों रख रहे हैं, बस वही 90 के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते, कोट थीटा। तो ये बन जाएगा कोट इनवर्स, तो यहाँ आ गया कोट थीटा और one plus cot theta, cot square theta actually, है ना। सो देखिए कॉट थीटा सेम। अब देखिए वन प्लस कोट स्क्वायर क्या होता है, कोसिकेंट स्क्वायर, रूट है ही, तो स्क्वायर और रूट आपस में कैंसिल। अब इनको क्या करें, इनको कोस अपॉन साइन, यानी कि साइन और कोस के फॉर्म में हमने कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। अब ले लेते हैं एलसीएम। अब एलसीएम लेते हैं तो क्या आ जाएगा भाई, साइन थीटा, ऊपर क्या बचा, कोस थीटा प्लस वन। अब देखो वन प्लस कोस थीटा किसके इक्वल होता है, वन प्लस कोस थीटा होता है हमारे पास two cos square half angle के इक्वल। तो नीचे भी हमें एंगल मैच करने के लिए साइन की डबल एंगल प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी। तो two sine half angle multiply cos half angle, ठीक है। टू से टू कैंसिल, एक कोस से कोस कैंसिल कर देते हैं, तो कोस अपॉन साइन बचा, और कोस अपॉन साइन किसके इक्वल होता है, कोटेंजेंट के इक्वल ही होता है, तो आपस में कैंसिल, थीटा बाई टू बचा। तो देखो अब हमें ये पाई बाई टू नहीं लिखना पड़ा, हालांकि कोई फ़र्क नहीं पड़ना, वो वैसे भी जीरो हो जाना है, लेकिन फिर भी ठीक है। सो थीटा किसके इक्वल है, कोट इनवर्स एक्स के इक्वल है। तो जो माइनस आना था वो यहाँ से आ गया और कुछ फ़र्क नहीं पड़ना है। तो कोट इनवर्स का क्या होता है, minus one upon one plus value का स्क्वायर। तो ये आ गया अपना सेवन्थ पार्ट का आंसर। चलिए एट देखते हैं। इसमें तो भाई दो दो अलग अलग टाइप के फंक्शंस हैं। अब देखिए यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर है, क्या हम इस फोर एक्स स्क्वायर को टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, है ना। तो ऐसा करते हैं, देखिए टू एक्स को साइन थीटा रख लेते हैं इधर, क्या होगा, वन माइनस साइन स्क्वायर बनेगा, और जो कि क्या होता है कोस स्क्वायर, और स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, कोस बचेगा, और बाहर कोस इनवर्स है ही तो वो तो कैंसिल हो जाएगा। लेकिन यहाँ साइन रखा जाएगा, तो साइन रखेंगे, साइन को बड़े आराम से हम कोस में बदल सकते हैं। तो ठीक है, बस वही डिसाइड किया कि हम टू एक्स के रिप्लेसमेंट में साइन थीटा रख लेते हैं, है ना। सो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, साइन इनवर्स टू एक्स। क्यों रखा, क्योंकि देखो बीच में माइनस है, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर की फॉर्म में हम क्या रखते हैं, साइन को या कोस ऐसा कुछ रखते हैं ना। तो वाई किस में बदल गया, कोस इनवर्स साइन थीटा, है ना। और यहाँ two cos inverse root one minus sine square theta. इधर तो हम क्या करते हैं, इसको कोस बनाने के लिए 90 माइनस थीटा की हेल्प ले लेते हैं, और इधर ये कोस स्क्वायर थीटा होता ही है, है ना। अब यहाँ तो कैंसिल हो गया, pi by two minus theta बचा सिर्फ टू। अब यहाँ स्क्वायर से रूट कैंसिल, ये बन गया, तो pi by two minus theta, और यहाँ क्या बचा, टू थीटा। अब थीटा और टू थीटा आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो कैंसिल होने के बाद हमारे पास क्या बच रहा है, pi by two plus theta. अब थीटा की जगह में क्या रखना था, साइन इनवर्स टू एक्स। तो ये आ गया साइन इनवर्स टू एक्स। अब इसका कर देते हैं डेरिवेटिव, तो पाई बाई टू का जीरो, साइन इनवर्स का one upon root one minus value का स्क्वायर यानी कि ये, और फिर टू एक्स का टू डेरिवेटिव, तो ये आ गया सिंपल सा। तो सब्सटीट्यूशन बहुत हेल्प कर रहा है हमारी, है ना। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट लास्ट पार्ट। इसमें भी हमारे पास दो अलग अलग फंक्शंस हैं, one minus x and one plus x, और यहाँ पर भी ऐसी ही कोई सिचुएशन है। ठीक है, बात आई थिंक बन रही है। तो देखिए हम ऐसा करने वाले हैं, इस यहाँ जो दो है ना, उस दो की जगह टेंजेंट अल्फ़ा रख लेते हैं, ओके, क्योंकि वैसा बन गया ना structure, tangent alpha plus tangent beta divided by one minus tangent alpha into tangent beta. तो दो की जगह तो टेंजेंट अल्फ़ा रख लेते हैं एंड एक्स की जगह, अब एक्स की जगह हम टेंजेंट बीटा रख लेते हैं। अब एक्स ये और ये, इन दोनों जगह, यहाँ दोनों जगह काम कर जाएगा, ठीक है। तो जो y है वो y किस में बदल गया, tangent inverse one minus tangent beta divided by one plus tangent beta, है ना। और यहाँ पर टेन इनवर्स, इसको हटा ही देते हैं, लास्ट ही पार्ट है, ये बन जाएगा tangent alpha plus tangent beta divided by one minus tangent alpha into tangent beta, है ना। तो यहाँ तो ये किसकी प्रॉपर्टी होती है, ये होती है tangent pi by four minus beta, वो बन जाएगा। और इधर किसकी प्रॉपर्टी होती है, इधर होती है टेंजेंट अल्फ़ा माइनस बीटा की प्रॉपर्टी होती है। तो टेन इनवर्स और टेन तो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, क्या बच गया, pi by four minus beta बच गया, और इधर अल्फ़ा माइनस बीटा बच गया, है ना। तो ऐसा कर लेते हैं, बीटा बीटा दो बार लिखा हुआ है तो उनको एक साथ लिख लेते हैं, टू बीटा। अब इनकी जगह इनकी वैल्यूज़ रख देते हैं। तो देखिए अल्फ़ा क्या बन गया, tangent inverse two I think, है ना। हाँ ये यहाँ से अच्छा हमने निकाली नहीं है, तो अल्फ़ा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, tangent inverse two, and beta की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेंजेंट इनवर्स एक्स। तो वो वहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो टू टाइम ऑफ बीटा की जगह टेंजेंट इनवर्स एक्स आ गया, है ना। सो अब जब डेरिवेटिव करेंगे तो देखिए ये भी जीरो, ये भी जीरो, क्योंकि एक्स तो है ही नहीं, माइनस का टू बचा, और टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon one plus value का स्क्वायर, सिंपल। तो ये था भाई अपना देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। नौ पार्ट थे, नौ के नौ पार्ट में हमने सब्सटीट्यूशन की काफ़ी अच्छी हेल्प ली। सेवन्थ क्वेश्चन में मुझे सब्सटीट्यूशन ही नज़र आ रहा है, कुछ में हिंट दे भी रखा है, कुछ में नहीं दे रखा। अच्छा वो हमें प्रूव करने वाले क्वेश्चन आ गए। सो आई होप आपको ये जो सिक्स क्वेश्चन है वो समझ आया होगा। So please click the like button and share the video with your classmate, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.